सब्सक्राइब कीजिए यहिंधी उर्दू शैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को हमारे टेक वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हलो दोस्तों यहिंधी उर्दू शैनल में आप सभी का स्वाक अता है दोस्तों आज के शुड़ो में मैं आपको बताने हैं आपके Windows 10 PC या फिर आपके Windows 10 Laptop में built-in Apps को कैसे अनिंस्टॉल करते है Windows PowerShell से इस वीडियो में मैं आपको यहीं बताना आला तो इसके लिए दोस्तों सबसे बहुत बटन प्रेस्ट किजे और यहाँ पर सर्च किजे Windows PowerShell इस तरीके से उस पर राइट क्लिक किजे और run as administrator में उसको open किजे open करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ command copy और पेस्ट करना है यह जो भी command से दोस्ते मैं वीडियो के निचे description में दे रहा हो उसको वहाँ से easily use कर सकते हैं first command को copy कीजे और यहाँ पेस्ट कीजे और internet कीजे इस तरीके से दोस्तों internet करने के बाद उसके बाद जो है दोस्तों आपको next command यूज करना है next command में आप एक चीज रिप्लेस करना है दोस्तों जो भी आपको built-in application को uninstall करना है जो भी इसके commands है दोस्तों built-in application के separate separate commands यहाँ पे आप देख सकते हैं यह सब सारे चीजे वीडियो के निचे description में मिल जाएंगे आपको आपको सिर्फ replace करना है Microsoft Windows camera से इस थरीके से जो भी आपको आपको अनिसाल करना है जैसे के दोस्तों movie and tv अगर आप अनिसाल करना चाहरे तो जस्त को कॉपी किजिए command को और यहां पर जो इसका command है दोस्तों इसको replace किजिए just Microsoft Windows camera से इस तरीके से replace करने के बाद दोस्तों इसको copy किजिए फिर से copy करने के बाद यहां पर इसको paste किजिए पेस्ट करने के बाद इंटरीट किजिए थोड़ी देर वेट किजिए दोस्तों यह जो process है वो complete होने तक जैसे process complete हो जाएगा दोस्तों आपने जो भी command यूज क्या है जैसे कि मैंने यूज क्या है दोस्तों आपके विंडोस या फिर विंडोस यहां पर देख सकते हैं तो लाइक किजिए शेयर किजिए और सब्सक्राइब करेजिए विडियो के रिलेटर जो विडोड़ से आप अपने दॉट्सों कमेंट सेक्शेन में ख्लेर कर सकते हैं मिलते हैं लेक्ष वीडो में ठाइंक्यू